है चलो भाई आज़ों ऑडम टॉपट करने वाले है प्रोवीजन ओर गाइडसां काउंसेनिंग वाला ठीक हैं गाइडेंस और काउंसेंग क्या होति है नहीं अट प्याट आप लगागों के लिए आज तो देखो काउंसेन काउंसेलिंग की यह एक और है हमारे पास जिसमें काफी चीज़ दी हुई है यह इस दोनों आपके लिए इंपोर्टन है दोनों के साथ एक साथ देखे चलेंगे देखो अब देखो गाइडेंस से आप क्या समझ लिए हो सबस्वारे लोगों से पूचते हो ना फुष्ते हो तो यही गाइडन्स होती है आप सबसे लेते फिरते हो की हनजी बतादो हमे हम 11 में क्या ले हम क्या ले हम क्या ले हम क्या ले ठीक है है पुछा होगा कोई पता इस बारे में ठीक है अब ना यह जो गाइडेन्स है ट्रेडियस चलती आ रही है यह मतलब अभी बैसिकली एकदम से राइज में आई है इसका नाम राइज में आए बैसिकली गाइडेन्स तो आ लेते हैं अपने माबाप से अपने रिलेशन वालों से मितला अपने अंकरणटी से अपने टीचर से हिसा अपने दोस्तों से अपने बड़ों तो गाइडनस लेते आ लिए यह इक्तम से एक्तम्तस से ट्रेंड में आना मेंस कि गाइडनस नाम का शब्द एक्तम सी आजहना और प्रोफेशनल वे में बन जाने इस चीज़ को यह अभी जस्ट हुआ है ठीक है क्यों यह क्यों हुआ है एकदम से modernization हुई इंडिया में उसके उससे क्या हुआ है कि लोग दूसरों से बात करना नहीं नहीं चाहरे हैं दूसरों से अपने भाव वेक्टनेगर पारे हैं अपने जो सोचते हैं और आगे क्या करना चाहिए वो पूछना नहीं चाहरे हैं ठीक है इसकी वजह से अलग से guidance workers और counselors बने हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से guidance मिल पाए ठीक है तो इसलिए guidance और counseling time का अभी just evolve हुआ है अभी just evolve हुई है ठीक है सिंपल चीज़ यह लिख हुए कि भाई हमें अपने challenges अपने stress को handle करने के लिए या तो कोई step उठाना पड़ता है अगर वो step हम समझ नहीं आ रहा उसके लिए हम किससे पूछते अपने घर वालों से अपने साथ वालों से जिससे भी आप comfortable होते हैं बात करने हैं उससे पूछते simple बात यहीं है ना तो अगर उनसे भी ना पूछ प्रॉब्लम हुई था आप खुद सोचके देखो आपको लास्ट बार जब problem हुई तो आपने किस से बात करें आपने किस से बात करें पहली बात आप तो असी से बात करोगे खुद सोचके देखो मने में last time मुझे क्या problem आई थी मेरी preparation के वक्त या फिर किसी भी लाइफ में कोई भी problem के बगए तो मुझे जो problem आई थी मैंने किस्से बात करे थी और वो पहला नाम वह होगा जिस पर टरस्ट करते हैं जिस पर यह पीछ तो पूप अच्छा रखता है यार मैंने अपनी शेयर कर ली अगर कुछ हो सकते हैं तो यह पक्का कोई ना कोई रास्ता निकाल कर देगा the person whom you can find it confided होता है अपने secret सा बताना या फिर अपने secret बादे share करना इन में the person whom you confided in may have suggested certain steps to handle the problem which you may not have thought of तो जिससे आपने बात करी जिससे आपने भी थोट शेर किये तो उसने कोई ऐसा तरीकर बताया होगा जिसके बारे में आपने सोचा नहीं होगा पता है क्या होता है जो आप किसी शेर करते हैं तो आप तो आपका तो point of view एक रहता है एक maximum दो रहे जाएंगी एक problem को ले कि बट आप किसी को बताती है हो ना तो वो तो आपके point of view उसके काफ़ी सारे point of view होगे क्योंकि वो situation में नहीं होगा ना तो उसको अच्छी ततिके से क्या पता हो handle कर ले समझ रहे ना तो ये बात है कि अग जब आपने सम्टाइम्स दा लिस्नर इस एबल तो गाइड यू लुक इन वर्ट्स और फाइंड सॉलुशन तो कभी कभी हां जो लिस्नर लिस्नर में जिसको आप बता रहे अपनी बाते हैं तो कुछ अच्छे स्टेप्स आपको बता रहेता है इन दिस मैनर शेरिंग वन्स ट्रबल विज अ ट्रस्टेड परसंगे अपने माबाप अपने मम्मी के साथ और में शेर करूंगी तो जरूर करिए ठीक है problems अगर अंदर दबा के रखोगे तो वो अंदर ही अंदर बहुत बड़ी चीज़ बन जाएगी जिससे आगे आने वल देया आपको problem हो सकती है छीक है काफ़ी सारी problem हो गाते हैं psychological problem depression है ना तो अगर आपको सामने कोई भी problem आ रही है अपनी ego को side रखते हुए कि दूसरे लोग क्या सोचेंगे अपने family के साथ जरूर share करें कोई नया idea आ रहा है कोई problem आ रही है घर वाले आपके हमेशे साथ खड़ी है तो घर वालोशत पक्का share करें अपनी problems ठीक है This is because seeking guidance from others enable a person to examine the situation from various perspectives and find appropriate solutions जब आप दूसरों को बता हुए न तो वो तो अलग-अलग perspective से देखेगा अपनी आपकी problem को जिसके विए से आपको काफी सारे solutions मिल जाएंगे problem के उसके बाद वो आपके depend करता कौन सा choose करते है ठीक है You may have seen or heard of people facing different type of challenging situations a friend may be upset with her poor grades in examination a youth may be disturbed because of his parents often quarrel with each other another person may be having difficulty with friends someone else may have financial problems तो आपको पता है सब की अदला problems है किसी की financial किसी की घवाई घर में लड़ाई चल रही है किसी के marks कम आ रही है और किसी की दोस्त में दिक्कत आ रही है ठीक है तो ऐसे काफी सारे problems हो सकती है यह भी आपको पता है Many students on the threshold of the college may be confused about the choices to be made for the further studies and such other issues Threshold of the college means जिसका college just khatam होने वाला है तो वो confused रहता है कि आगे मैं क्या करूं आगे मैं क्या करूं ठीक है They are perhaps in situation which they are unable to deal with by themselves Here they would benefit from professional guidance and counselling तो ऐसी जगह में इसको professional guidance और counselling की जरूरत पढ़ेगी These are the processed help people when they feel that they are in challenging situation cannot find a way to cope with it ठीक है तो guidance and counselling जरूरत कहां पढ़ेगी जहां बंदों को यह पता ना लगे जहां वो dilemma में हो dilemma क्या होता है दुवंद दुवंद में हो कि मुझे आगे क्या करना चाहिए इस problem का मुझे कैसे face करना चाहिए अगर मैं यह करूँआ तो कुछ गरत नहीं हो जाएगा तो ऐसी चीजों में हमें guidance और counselling की need होती है ठीक है अब देखो इस में ना इस वाले example में कहा लिखाव एक simple से होता है था हूँ कि एक संदीप ए संदीप वो medical entrance exam में ना fail हो गया है वो दूसरी बार चाहिए कर दूसरी तीसरी बार fail हो चुका है बट वो ना साथ की साथ arts में drawing में ठीक है बड़ा ही अच्छा है बट अब क्योंकि उस पे pressure है कि हाँ मैं यार्थ दो साल में ने कर इस पे waste कर दी है medical पे तो क्या मैं तीसरा साल इस पे और लगा हूँ क्योंकि अगर क्योंकि मैं उसमें भी अर्षा हूँ अच्छा हूँ arts में तो arts को गर मैं एक साल दे दूँ और फिर ड्रॉइंग को मैं एक साल दे दूँ शायद मैं क्या पता उस फिल्ड में अच्छा कुछ कर पहूँ तो यह basic बात लिखी हुए है तो इस टाइम इसको guidance की बहुत जरूद था है ऐसा इसे एक्जामपल है कोई need नहीं आपको याद करने की ठीक है अब देखो एक ना इनसर्वे conducted by the All India एजूकेशन वोकेशन गाइदेंस फॉर असिस्टिंग कॉले सुदेंस नीड मेजर प्रॉब्लम रिपॉरेट वाइफटी पर्सेंट व रिस्पॉंस वर आप देखो गाइदेंस और काउंसलिंग की जरुरत क्यों पड़ती है और क्या क्या दिक्कत आई है बच्चों को वो देखो पहला है gap between एक पर देखो नंग से clear दिख रहा है कि निख रहा हाँ gap between expectations and performance कि उन्होंने क्या expect किया और क्या उन्हें performance में मिला उसमें gap हो जाना तब बच्चा problem में आयता है दूसरा lack of knowledge regarding carriers and professions बच्चे को पूरी जानगार नहीं होती regarding carriers और performance आप खुद बतादो आपने अगर JVT और फिर बीड करी है कितनों उन्हें खुद से करी है और कितनों ने घरवालों से घरवालों के प्रेशर मां करी है यह बतादो आप समझे रहे हो तो lack of knowledge regarding carriers and professions छीक है anxiety regarding the future future को लेके attention होना छीक है lack of concentration concentration ध्यान ना लगा आपाना यह बिए दिक्कत है बच्चों की inability to make friends or deal with the numbers of the members of the opposite sex कि धंग से communicate कर पाना अपने friends से अपने feeling share कर पाना और opposite sex से दंग से बात कर पाना मैं जगर लड़का हो तो लड़की से बात करने में चोड़ी दिक्कत होना और लड़की है तो लड़के से बात करने में दिक्कत होना ठीक है lack of knowledge regarding sexual matters तो sexual matters के regarding knowledge कम होना ठीक है lack of information regarding one strength and weakness खुद के बारे खुद की strength और खुद की weakness के बारे में information ना होना ठीक है अभी आपको खुद की आप एक्जाम देने वाले के विएस का आपको यतने सब्जेट्स हैं आपको पता होना चाहिए at की skills और abilities के बारे में knowledge ना होना lack of resources resources के कमी होना lack of knowledge of effective learning strategies learning strategies effective learning strategies के कमी होना inability to forgive oneself or past mistake past mistake को पीछे गलती कर दी उसी पे अटके रहना आगे के बारे में नहीं सोचाना यह भी बहुत बड़ी गलती होती है ठीक है तो इनी सब चीजों की वज़े से जो यह उपर है न यह problem जो बच्चे को आती है इनी सब चीजों की वज़े से जो इंपॉटेंस है guidance और की वज़े से जो importance guidance और counseling की वो वड़ जाती है अब आजब आगे हैं आजब देखो guidance क्या होती है कि जैसे की नाम से पता लगा रहा है guidance guide करना guidance guide करना अगर आप रस्ते पर खड़े हो और आप आप से कोई tourist आया फिर कोई guardian family आया आप से पूशती है यहां जाना है यहां बता दो कि कैसे जाए तो आप बोलते हैं आगे से right लेके left लेके यहां पहुंच जाओ आप ऐसी बोलते हैं तो आपने basically वो guide कर दिया वो आपने guide कर दिया ठीक है तो means basically बस रस्ता दिखाना is called guidance ठीक आगे देखते हैं with respect to students क्या होता है बटे को समझे लो guidance can be explained as assistance made available by competent counselor to an individual of any group to help him or her direct the life course develop a point of view make decision and be better adjusted ठीक है तो simple चीज़ यही लिखी हुई है guidance क्या है किसी भी बच्चे को चाहिए वो कुछ भी हो चाहिए किसी भी group से belong करता हो उसको एक particularly रस्ता दिखाना उसको एक life का point of view देना ठीक है और उसको decision बनाने के लिए comfortable करना कि decision पता है guidance मिना decision आपको नहीं आपको रस्ता दिखाना है decision बनाना decision को खुद से समझ के लेना वो होता है बच्चे का काम ठीक है और ये बात याद रखना ये बात याद रखना guidance है ना जैसे मान ली ये पूरी चीज guidance है ठीक है ये पूरी चीज मैंने मान ली guidance है तो guidance के अंदर ही ना counselling आती है ठीक है guidance की अंदर ही counselling आती है समझ गए guidance की अंदर ही guidance का पार्ट ही counselling है कुश्चिन आराम से पूछ लेगा देखो आगे हम डिसकस करेंगे की कुश्चिन में सींपल पूछ लेगा की counselling guidance का पार्ट है की नहीं है वही true false पूछ लेगा ये फिर पूछ लेगा yes or no only one and two तो yes counselling is a part of guidance ठीक है देखो आगे guidance does not means giving directions nor it is an imposition of one's point of view on another person ठीक है guidance का मतलब सीरफ क्या बोलते हैं दिख रहेगा बोट देखो clear ठीक है देखो guidance का सीरफ और सीरफ मतलब direction देना नहीं उसके बाद ना अपने जो अपना point of view है किसी और पर थोपना imposition हो दाए ना imposition imposition हो थोपना अगर आप किसी युग guide कर रहे हों आप इसको बच्चा यह तो यह नहीं आगर आपको आपना point of view लेकर बैठ के बैठ के बाद क्या लो पिर यह नहीं है आपको अपना ही एक्जामपल लेकर बैठ आपने बारे नहीं सोचने लगा आपको उसके साइड से देखना कि उसकी स्किल्स के है उसकी प्रॉब्लम्स के है वह उसकी तरफ से देखके उसका point of view बनाना है और उसको आपको simple एक direction दिखाने बच्चा यह तू करेगा तो यह हो जाएगा यह करेगा तो यह इसमें इतना खर्चा है इसमें इतना खर्चा इसमें आगे जाकी इतना खर्चा है आपको बस उसको basic idea point एक भी दिखाना कि ऐसे ऐसे करेगा यह हो जाएगा decision लेना उसका काम है ठीक है तो आप खुद का point of view उस पर थोप नहीं सकते ठीक है the person who is guiding another does not takes the honest responsibility of making decision on the behalf of the client इसमें simple होई लिखा हुआ है अगर आप उसको guide कर रहे हैं तो यह मतलब नहीं है कि उसकी responsibility decision making के आप ले रहे हैं आपको बस सारे के सारे point of view के सामें रखने की बच्चा तो अगर यह कर लेगा तो आगी जाकी यह बन जाएगा यह करेगा यह करता है इसमें खर्चा ज्यादा है तो उसको दिखाना है कि हाँ यह करेगा यह हो सकता है decision लेना उसका उसकी responsibility वह उसकी खुद की है आपको नहीं लेना response आप उसको decision making आपको नहीं बना लिए आप आप we can see that guidance is more about assisting people to find their way rather than giving instruction or ready-made solutions उनको ready-made solutions provide करना उनको instructions provide करना कि हाँ तू यह कर यह नहीं करना तू यह कर सकता है तू यह कर सकता अगर तू चाहे तो decision है ना तेरा काम है समझगे guidance का मतलब basic मतलब समझगे guidance का ठीक है आजयो counseling अभी देखते हैं पहले guidance का पूरा topic अतंब लेते हैं देखो need for guidance यह दोनों आपको मिल जाएंगी तो यह ग्रूप में दोनों की दोनों मिल जाएंगी तक सारा चीज काम की ने थे काम की चीज वही पड़ो जो काम की है ठीक है ऐसे तो बतेरी चीज पड़ी ने टपे ठीक है जो काम की चीज है सिरफ वह पड़ो ठीक है need for guidance तक guidance की need का है there is a growing awareness towards education due to increase in population and limited job opportunities there is an increase in educated unemployed by providing proper guidance the educated unemployed youth can be helped to identify work situations suited to their potentialities अब देखो आपको पता है कि जैसे जैसे population बढ़ रही है वैसे वैसे jobs भी कम हो रही है क्योंकि कोई चीज बढ़े की दूसरी चीज कम ही होगे उसकी comparison में है ना अब क्या हो रहा है कि बच्चे पढ़तो रहे हैं बटको जॉब नहीं में रपारी जिसकी वरे से educated unemployed बहुत ज्यादा हो चुके हैं जिस पढ़े लिखे बेरोजगार बहुत ज्यादा हो चुके हैं ठीक है इसके लिए आपको बच्चे को proper guidance देना और यह ऐसा होता भी क्वे लिए खटती हो जाए है ना तब ऐसा होता है तो अगर आप 12th 11 12th proper guidance देंगे बच्चा तो यह करें बच्चे क्योंकि वही सही जब बच्चा diversify हो जाएगा मिस 12th से ही जब हर बच्चा अलग-अलग field में जाएगा तब मुत नहीं भीट नहीं बढ़ेगे जबकि 12th के science के ब help the educational authorities by developing curriculum according to needs and abilities of the students ठीक है अब क्या हो रहा है आप खुद ही बता दो आपको कितनों कितनों में से आपने स्कूल में रटा नहीं मारा 8 तक 9 तक 10 तक मारा है न तो यही नीड है यही problem है कि ratification चल रही है जिससे कोई फाइदा नहीं है जिससे कोई फाइदा नहीं है एक्स प्लस एक्स स्कूर्ण बड़ाइब फिर एक्स स्कूर्ण को होल स्कूर पढ़ते हैं वो काम कहा आता है तो यही नीड है जो काम आनी चाहिए चीजे profit loss discount percentage वो पढ़ते हैं पर बहुत पहले बढ़ लेते हैं लिए तो समझ रहे हो तो नीड क्या है नीड क्या है जो हम एक्जामपल पर बाग एक्जामपल भी हो सकते हैं ठीक है तुरू guidance राइट परसन को हम देख समझ सकते हैं कि हाँ यह suitable है अब भी फिलाल वो नहीं चलता हमें सुटे क्या बोलते हैं अब आप उमेंसे कितनों कितनों को लगता है कि अगर हम टीचिंग में ना आते हैं फिर और इस फिल्ड में ना आते हैं तो हम बाकी फिल्ड में कुछ अच्छा कर रहे होते हैं तो means guidance की उस चीज में जरूरत है कि अपनी specified job के लिए जो राइट परस frustration problems of discipline and delinquency also arise during this stage कि भाई कहां आपको दिक्क्रते लगरें society में कि लड़ाई हैं बहुत बढ़ रहे हैं फैमिलीज में अच्कल बहुत ठीक है उसके लिए guidance की बहुत जरूरी है as the life pattern is changing fast and becoming complex there are increased demands of society and parents which has reduced the personal contact between the parents and children और एक main factor यह भी हो चुका है कि महबाप और बच्चे मिलके बैट के बात नहीं कर पा रही है इसके बाद अगर महबाप और बच्ची सब बैठ थी तो कुछ बच्चा अपनी बताएगा और कुछ माबाप पने बताएंगे जिसकी विए इसे thought का मतलब आगमन का मन हो जाता है ठीक है thoughts sharing हो जाती है जिसके तोड़ा मन हलका हो जाता है प्लस जो भी प्रॉब्लम है वो सौल हो लाती है बट अभी ऐसा नहीं हो रहा है है नहीं यह सब्सक्राइब डेवलोप्पेंट्पेंट्स एव रिजल्टीड इन प्रॉब्लम फ माल अड़्जिस चिल्रन डर बिकमिंग वही कॉमन माल अड़्जिस परसन भी जो कहीं अड़ीस ना करपा बाहर जाएगा बाहर डंसे नहीं बोलेगा किसी ग्रूप में पैठाग कर करके उठेगा ठीक है और किसी एक्टिटी के लिए पूछोंगे हमेशा वनाई करेगा समझे रहो इस टाइप के बच्छे आज कर हो रहे हैं अर्लियर देर वस नॉट मुश कॉंशिशनेस एच वेले सब्सक्राइब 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 पहले तो क्या था पहले इ चल भाई तू फार्म खेती में रगजा तो लोयर का तुम अगला लोयरी कर ले तीक है पहले इतनी प्रोफेस्टेंस की डिफरेंट जब ऑपर्चुनिटीज थी उनका आइडिया नहीं था बट जैसे जैसे इंटरनेट आया वैसे वैसे सबको आइडिया होगा तो अब हर सब्सक्राइब में और मुशुमाश्मस बराबर से यह कॉंपिटिशन एक क्यों की पॉपूलिशन जाता है तू काइड़न सुदेंस कैन भी हैल्प तुछ टुछ गोर्स सबकूर्ण दृब्रेश्ट इंटरेश्ट इंटरस एंपिटूड गाइडिश्ट इंटरेश्ट ग इस चीज में भी इस फील्ड में भी गाइडन्स की ज़रूरत है था कि बच्चा कहीं अलग ना भटा कर जाए कहीं बच्चा कहीं अलग ना भटा कि जा है रिलीजन कहीं वो घर्थ रिलीजन को मिस इंटर्पेट ना कर ले रिलीजन कुछ कहर और वो मिस इंटर्पेशन कर रहा है तो यह सारे जीज़ें गाइडन्स इस ऑल्सों नीड फॉर और अवरॉल परसुनली डेवलप्मेंट यह आपको पता है यह परसुनली डेवलप्मेंट के लिए जरूरी है और कंट्री है सर्टन प्रॉब्लम से एडियाज वियर गाइडन्स इस नीडिड इस आर्स कास्ट प्रॉब्लम्स न्यू एकनॉमिक पॉलिशीज और प्रॉब्लम्स और रिटायर पर संदे को काफी सारी स् वो आपको भी नहीं पता होगा बर्ट आपको benefit हो सकता है उस scheme से उस scheme से आपको benefit हो सकता है व पर आपको नहीं पता होगा तो इन सब चीजों के लिए पर गाइडन्स की requirement है क्योंकि जैसे आपको पता है कि image traditionally woman की image क्या थी घर पर काम करना थीक है तो इसकी वज़े से क्या एक थोड़ा सा imbalance स्क्रीट हो रहा है कि जिसकी वज़े से हर फैंबल्य को गार्ट करने की जूरत है समझ गए तो रोल अगड़ेंस क्या है समझ गया थीक है यह ट्रू और फोल्स है कर लेंगे अंतर लास्ट मिज़ें रहे हैं गाइड़ेंस अधूरेंड प्लॉई है ठीक है यह इंक्रीजिस् करता है और गाड़ेंज झिक्रीज करता है तो यह फॉल्स है हैना तो यह कर लेना गाइड़ेंस ओर राइट पांग इंडिविजल ड्रूइ इस सारे कर लेना फरफोस घायनस कोई भी जरूरी है नहीं इस एपने देख लिया पर फॉस गाइड़ेंस क्या है जो भी यह इनक पर्सनल डैवलप्मेंट त्रू करिकुलर और को यह जो पॉइंट है यह याद रखना यह वाले दो यह तीन जो ब्लैक में लिखे में यह याद रखना चीक है किस किस एरिया में आप गाइडन्स प्रोवाइड कर सकते हो पहला है इंडिविजिन करिकुलम अकैडमिक अचीवमेंट और प्रोग्रस में उसकी हल्प कर सकते हो दूसरा उसकी पर्सनल डैवलप्मेंट में उसकी करिकुलर और को करिकुलर अक्टूटीज में उसके हल्प कर स सबस्के उसको परूस्टनर्सकी उसके स्कूल में परस्टनल शुक्यों के साथ चोटों शॉब सकते कैसे उसकी पर्सनिशनिशिप के उसका अंडरोर और एक इसकार सकता वर आज चीजें उसको बताके और देसे सथ एकटें Ce में बताओ भाई तेरे में क्या शक्ति शक्तिया में वैसी नहीं शक्तिया में क्या क्या स्ट्रेंथ है तेरे पास। तु असल में है क्या इस प्राइट में तो तेरा एक इस स्कुल में हिस्सा क्या है यह उसको समझाओ पुछ आपाने सब्सक्राइब बिज नाइन भी में होते हैं आग उले के इडिशनल रिक्वार्मेंट सोफ़्ज में खुद के साथ दूसरों के रिलेशनल रिलीशनल संजाओ ठीक है एजूकशनल वोकेशनल रेकॉर्मेंट पॉट नपैस्ट नॉ के एकॉटिशनल इडिवि ठीक है, Utilization of appropriate opportunities, educational and vocational areas, ठीक है, कि appropriate opportunities उसको दिखाओ, कि यही इस तरह को, इस field में जाएगा, तो यही option मिलेंगे, इस field में जाएगा, तो यही option मिलेंगे, यह हो दिक basic guidance, ठीक है, ठीक है, यह तीन scope थे इसके, अब इसको थोड़ा detail में देखो, academic achievement and progress, sometimes it is so happened, तो काफी साल बारना क्या होता है, आपको पता है, कि किसी बच्चे के marks कमा रहे हैं, बट न, उसका IQ level अच्छा है, वो आपको पता रहेगा, आपको पता रहेगा, किसका IQ level कितना है, और नहीं हो तो निकालो भाई, नहीं हो तो निकालो, ठीक है, अब आपको पता है, इसका score कमा रहे हैं, बट इसका IQ अच्छा कासा है, तो इसका मतलब यह नहीं कि नालायक है, इसको guide करो, उसको guide करो, कि उसकी weakness की subject में है, जबी तो marks कमा रहे हैं, उसकी weakness की subject में है, बेटा, तेरी weakness ना English में है, तो English पे काम कर, एक काम कर, तो remedial class लिया कर, English वाली मैडम से, उसको मैं बोल दूँगी, उसको मैं बोल दूँगा, कि मैडम इसको provide करो, English की classes, है ना, समझे रहे हो, तो ताकि, जो उसकी कमी है, वो उसकी कमी ना रहे, तो जो सकोर, जो सका achievement था, सकोर में, वो जो कम था, वो बढ़ जाएगा, यह फिर improve होगा, है ना, तो यह आप काम है, sometimes it is so happens that, a student scholastic achievement is low, but shows high IQ, in such cases, guidance worker can find out with the help of certain psychological test, as to where the weakness lies, तो एक particular psychological test करके, guidance जो रकर है, वो निकाल सकता है, क्या, कैसको weakness कहा का है, इसकी, thus helps the students to come up to the desired levels, sometimes the students has certain problems relating to studies, that he or she is not able to cop up with her, और his or academics, guidance worker can be effective in such situations, जो पता ही है, कि personal development में guidance worker कैसे काम का सकता है, guidance programs are so designed that the personal development of students is nurtured optimally, कि वो जो उसकी personal development है, उसकी personal characteristics है, वो develop हो जाए, अच्छी तरीके से, guidance programs को इसी हिसाफ से develop किया जाता है, इसकी हिसाफ से बनाया जाता है, ठीक है बाई, क्लियर है आज वो नीचे, पर्सनल शोशल रिलेशन कैसे है, कि दो और उसे घुलना मिलना, इस सुसाइटिम में adjust कैसे करना है, इसके लिए guide करना, आप क्या हो चुका है ना, या फिर आपको कोई घर में होगा, या फिर आपको कोई आपका ऐसा class में मिल लेगा, जिसको और और गुलना मिलना पसनना हो, जो वह चड़की रता हो, और अगर गुरूप में रहेगा, तो लड़ाई करने उठेगा, तो ऐसे बच्चों को सिखाना कि यार सुसाइटि में तरको मिलके चलना ही पड़ेगा, everything but in society, तो पैसे एक टाइम को कमा लेगा, है न, या फिर name, fame, money, कमा लेगा, बट उद दिखाएगा कि इसको, अब खुद सोचो, अभी आपको, आपके पास, एकदम से, सिर्फ आप बचो और पूरी दुनिया के बंदें गायब हो जाएए means, आपके पास, जितना भी जो भी फिलाल है, सारे पैसे आपके पास दें, सारा समान आपके पास दें, सारी चीजे आपके पास दें, जो आपको चाहिए, गाड़ी, बंगला, सारी चीजे आपके पास दें, आप खुद सोच के देखो, कि कोई है ही नहीं आपको देखने के नहीं तो कि अपके साथ सुक में यह फिर स्वीजिघने वाली नहीं तो उस चीज का बता नुग पैसों ए उस घर से जो समझे हैं उस गाड़ी से या फिर जो भी आपको चाहिए उसे क्या कर लो जब कोई देखने वाला ही नियुक्त को ठीक है यह बेसिक हुमन मेंटलिटी होती है है यह बेसिक हुमन मेंटलिटी होती है समझ रहे हो कि जो भी उसकी सब्जेक्ट उसकी कैरियर सिलेक्शन है जो भी उसको चाहिए उसके एबलिटी के एकौर्डिक उसकी स्किन्स के कोडिक वही उसके लिए आप गाइट करो ठीक है सिंपल से यह चीज़ दी हुई है अब देखो यह सिंपल तीन पूंट दे दी है जो यह 30 में दिसकस करें हैं है ना और स्ञाव मिन्हाइन का मैच्वन देदि दी और किम से कॉस्टों कं ना दें ना देगा बना देगा रिलेशें अब दा सारा देखता के मिला दो मैच कर दो और जिसका अंसर ना आए वह अप नीचे क्या बोलते हैं इससे नीचे एक सब्सक्राइब अब देखो principles of guidance बहुत ही इंपॉच लेगा वट आरडव विच अफॉवव दफॉव देगा पूच लेगा ओनली वन ओनली तुवण तूवन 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 त्री या फिर ऐसे पूच लेगा चार अप्शन देगा जिसमें एक गलत देग पूचे लेगा which of the following is not the principle of guidance है ना तो जो उनसा गलत है वोदा देना ठीक है आयो मैंस guidance किस basic principles से काम करता है यह चीज़े है guidance is a lifelong process guidance is from womb to tomb बोल सकते हैं guidance लगातार निरंतर चलता रहता है गाइड जब बच्चा पैदा होते जब सी आप उसको guide करना start कर देती हो ऐसे नहीं खाना ऐसे खाना है खाने से पहले हाथ दोने है ऐसे होने है ठीक है चलना ऐसे नहीं चलना है कपड़े शर्ट ऐसे नहीं बांद नहीं ऐसे बांद नहीं है ताई ऐसे टाई करनी है समझे तो यह अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब तो तो गाइडेंस क् इससे पहले अगर आपके सामें सवाल आता कि guidance is a lifelong process आप में से कितने लोग टिक करते हैं यह ना बट अब आप टिक करेंगे कि guidance is a lifelong process guidance निरंदर चलता रहता है from child to till that इसका ना कोई start है और ना कोई end है ठीक है it is not a service which begins and terminates as a specified time or a place ना कोई start है ना कोई end है guidance lays emphasis on the individualization individualization means a simple as an individual आपके decision लेने आपकी खुद की freedom कैसे आपको achieve करनी है वैसे और कैसे आपको अपनी personal develop करनी है means एक individual रूप में आपको कैसी society में रहना है तो guidance इस पर focus करता है it emphasizes that each individual should be given freedom to shape his or her personality and he or she should be guided wherever the need arises वहा guidance मिले जहां भी उसको दरूर होता है for individualizing the education at different level so that it in the individual develop his or her abilities, interests and aptitudes in unique ways proper organization of guidance services very essential अब बताया ना guidance में आपको बस वो दिखाना आपको रास्ता दिखाना है आपको decision थोपना नहीं है decision लेना self decision लेना उसको खुद के regarding सोच के decision लेना वो उसका ही काम है उस बच्चे का ही काम है ठीक है वो आपको नहीं करके देना वो बच्चे का ही काम है है वो कैसे decision ले खुद का आपको बस दिखाना ना यह तू कर सकता है अब तुझे करना है उसको कैसे करना है और तेरे पर क्या-काइसर पड़ेगा मैंने बता दिया क्या फचिक आशर पड़ेगा बट अब तू खुद दे क्या तू उससर को जहल पागा आगा समझे रहों तो यह basic बात यह है, the main idea of the guidance is to develop the individual so that he or no longer finds it necessary to seek guidance. अब guidance की ज़रूत क्यों पढ़ती है, guidance की ज़रूत जब पढ़ती है, जब भच्चे में decision making power नहीं होती, जब भच्चे में decision making power नहीं होती, जब भी guidance ज़रूत पढ़ती है, जब भी वो सोचता है, मुझे कहीं से guidance मिल जाए और मैं decision form कर पाऊ, और काफियों में आजकर बच्चों में decision making power नहीं है, क्योंकि parents से करते हैं हर कतम पे अपनी चीज़े दिखा जाती है, तो जिसके आगे आने वाल टाइम में बच्चों guidance जो पढ़ती है, guidance makes the individual better adjusted to his or her environment and leads her him to self-reliance and self-direction, कि एक better adjusted environment की तरफ guidance लेगी जाती है, ताकि वो खुद की self-direction कर सके, खुद का self-decision ले सके, और खुद पे rely कर सके, कि और अपर रलाइ ना करे और उपर क्या बलते हैं? और रॉके ऊपर रलाइ नहीं करना, क्या है? खुद की ओपर ही विश्वास रखना, क्या है क्या है? a student who tries to seek help asks and may even implore the counselor to tell him how to solve all her difficulties but appreciates it more when he or his is shown several alternative procedures which she or he could adopt together with the problem कभी-कभी ना बच्चा जब ऐसा आप गाइडर काम करोगे आप गाइडर काम करोगे किसी के लिए तो बच्चा ना जरूर सोचेगा ची मुझे ना ये कोई ऐसी चीज बता दे हैं जिसकी रच्चे मेरे प्राब्लम सोलो जाएं काफी सार बच्चे से को देखो मैसिज करते हैं हमारे पास तो वह कहते हैं कि सर मैस यारी मैस का तो वह सुचने कि मैस की कुछ ऐसी पता लग जाए कि ज्यादा पढ़ना भी ना पढ़े और नंबर भी पूर जाए ऐसा नहीं कर लेना अगर आप सिर्फ और सिर्फ की कर रहे हैं तो ncrt कर लो है ना अगर ncrt से नहीं समझा रहा तो वीडियो देख लो ठीक है तो वेरियस अल्टरनेटिव दिखाना अलग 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 तरीके दिखाना करने के वह हमारा काम होता है उसमें से डिसी सेरी चूज करना आपके में है और जो आपसे लेने आया है उसमें एक cooperation बैटने चाहिए उसमें mutual understanding बैटने चाहिए जिसकी रचे आप उसको समझ पाओ और वो आपको समझ पाए समझे रहे हो यह चीज़ guidance depends on mutual cooperation of two individuals the guidance seeker जो आपके guidance लेने आया है and the guidance giver जो कि आप हो no one can be forced to seek guidance without the consent of the individual और हर और हमसेर यह थोड़ी है कि आप एक बार guidance यह फिर counselor बनगे तो रोड़ पर खड़ी हो जाओ देजते फिर होगे हाँ वह तु इदरा तु इदरा तु यह कर लिए घर जाके ठीक है ऐसे न लेने आ रहा है वो खुश हो मिन्स उसको सही में guidance के requirement और तभी तो यह process चलेगा वरना one way process नहीं हो जोगता समझे हो guidance is for all कभी भी as a guidance as a guider आपकिशी बेदभाव नहीं करना guidance सब के लिए होती है ऐसा नहीं है सिरफ और सिरफ पूर बच्चों के लिए guidance है या फिर सिरफ और चाहिए किसी भी race का हो चाहिए किसी भी color का हो guidance सब के लिए होती है और हो सकती है यह नहीं है कि कोई बच्चा बिल्कुली perfect of guidance के लिए guidance सब सब के लिए होती है ठीक है guidance looks towards the development of each individual potentialities although mal adjusted person students receive more of the counselor time but the basic principle of guidance is that it should not be available only to few students but rather to many it will be great use to devotion devote attention to all children in an attempt to stimulate their intellectual growth कि कुछ कुछ बच्ची है उनको आप बिशक तो टाइम जा रहे दो but guidance as a whole सब के लिए होनी चाहिए है सब के लिए मतला होगी तो सब के लिए individualized हमने पढ़ा कि guidance is individualized सब के लिए individual होती है है बट सब को देना यह आपकाम है clear है guidance is an organized activity guidance organized activity यह नहीं है कि हाँ बाई चलते फिरते दे लिए एक organized activity है उसका हर process होता है process में क्या जो आपके पास आया है जो आपके पास guidance लिना है उसके बारे जानना उसकी social economic background उसके skills उसके interest जब जानना और फिर उसके ऊपर कोई अपनी क्या बहुतते हैं अपने ideas पर श्तूत करना ठीक है और उस ideas में से कौन सा पिक करेगा वह उसका काम है कौन सा decision लेगा इन ideas में वह उसका काम है ठीक है guidance is not an incidental activity means ऐसे ही चलते फिरते होगी in spite of being a broad-based program it has a definite purpose to achieve it is therefore systematic and well organized activity पूछ लेगा is guidance a systematic or a well organized activity हाँ guidance a systematic or well organized activity है बिल्कूल है आपको गरना to yes समझ गे और यह सारे points तो याद रखले नहीं जो ब्लैक में है ना यह guidance is a lifelong process लेज़न एंफिसे और विजलाइजेशन यह सारे आपको point पूछ लेगा सीधा सीधा ठीक है यह आपसे point सीधा सीधा पूछ लेगा ठीक है चार को चार option में तीन option देकर पूछ लेगा तो याद रखना guidance workers need special preparation हां भाई चाहिए होती है अगर आपके चुक guidance दे रहे हो और उसने आपसे पूछ लिया कि मैं 12 के बाद क्या लूँ क्या करना चाहिए जिसकी वज़े से मुझे आगे अनल टैम में monetary benefit हो जिसकी वज़े से में अच्छी कासी क्या बलते financial development हो पाए तो इसके लिए आपको भी हर field की knowledge होने चाहिए यह नहीं है कि सिरफ भाई आपको 12 आप ऐसा गाइडर काम करें आपको 12 के बाद बस एक स्कोप पता और भी टैक का समझे रहे हो है ना कि बस आपको पता यहां भाई 12 के बाद तुछ सब चोड़ तुझे बटी कर ले भाई लाइट सेट है ठीक है ऐसा नहीं उसको बहुत सारे परस्पेक्टिव देने आपको बहुत सारे परस्पेक्टिव समझ रहे हो तो उसके लिए आपको भी रेडी होना चाहिए तो इसलिका वह सैवंथ पंट एक गाइडर्श वरकर निट स्पेशल प्रेपरेशन हां भाई चाहिए होती है क्यों हर इसमिल्ट की दोने जोंची है जब ही दो उसको प्रोवाइड कर पाओ जी भी तो उसके हमने अपना परस्पेक्टिव और उसके पॉइंट भी उससे समान रख पाओगा है समझ रहे हो यह इस जर्नली अग्रीड एट इन अदिशन टू जर्नल अच्छोड में अच्छोड़ी वोग नोचे सब्सक्रीण साइडन स्वालाइड पश रोण टार्वर्क मेंतार्य उसक्राइल इस मकड़जन अच्छों फॉइंट आजिस इện तो इसको ऐसा कोर्स कर रहे हो बच्चे को जो इंडिया में होता ही ना हो तो ऐसा कुछ बताओ जो अविलेबल है जो community में है जो resources है community में ऐसे कुछ आप उसको चीज़े बताओ ठीक है अलॉंग विद प्रियोडिक अपरेजल यह तो बस सिम्पर लिखाव है कि बाइज जो गाइडन्स प्रोग्राम होते हैं स्कूल में जो गाइडन्स टीचर वक करते हैं स्कूल में उनको periodic presence मिलना चाहिए ठीक है सिम्पर चीज़े लिखे लिए गाइडन्स गिब रिस्पेक्ट टू इंडिविजुल डिफ्रेंसिज यह तम दो बात कर लिए कि अगर आप गाइडर काम कर रहे तो आपको किसी भी तरह का वेदवाब नहीं करना चाहिए आपको पता होना चाहिए टेक है गाइडेन्स टेक्स इंटू कंसिडरेशन रेफरेंस तो सेलिंटर इंपॉर्टन या फिर इंपॉर्टन मालम में बेसिक ही जो की जरूरी तैक्टर से एंट तैक्ट सेंट थे मोस्त डेंजरास आप अल्गरेंस प्लेटेस इस तू काउंसल विडाउट है नहीं है data means कोई बच्चा आया है आपके पास आपके पास उसके बारे में कोई पर्टिकुलरण दाट नहीं पुर्टिन होता है जो डाटा आपको चाहिए किसी बेग कंट्रुशन में जाने के लिए अब देखो आप बच्चा कोई आपके पास है फुत सोच से देखा अपके स इसका कुछ भी ना जाने में आपने उसको सीधा पोल दिया बेटा तु दिखने में गंदा लग रहा है तो दिखने में तेरा हुलिया बेकार लग रहा है मेंस तेरा dressing sense तु मुझे arts का लग रहा है समझे तो यह mentality होना कि सिरफ बेकार दिखने वाले बच्चे आर्ट समें बेकार दिखने वाले मिंस ड्रेसिंग सेंस बेटा तेरा वेकार आए तू आर्ट समीजा ठीक है यह क्वैकरी है क्वैकरी मिन्स यह इल्लिकल टाइप है यह बहुत ही गंदी चीज है समझे रहे हो इस बात को तो आपके पास सिर्फ बच्चे के उसको लिये को दे पूछ लिया अब बता तू आगे जाके तुझे कौन सी फिल्ड में क्या करना है मिन्स तुझे अगर आर्ट करें तो यह बन सकता है तू साइंस करें यह बन सकते हैं अब तो फुद देख तुझे क्या बनना है तो आपके पास डाइटा हो ना चीजिए गाइड़ गाइड कर दिए तो HQ फूच लेगा is data required for guidance मतलों ंपना देगा इगा इसका क्या data की requirement होती baldence के लिए बिल्कूल होती है एक data की requirement बिल्कूल होती है समझ चीग है तू administer guidance intelligently and with as thorough knowledge is possible programs of individual evaluation and research should be conducted and accurate comparative records of progress and achievement should be made available to guidance अवर कर तो according to accordingly सब के पास accordingly आपके पास उसका cumulative record होना चाहिए कि बेटा तो कहसे कैसे progress करता आ रहा है क्या क्या तेने achievements रही है तो उसी साथ आपको guide करना है समझ गी बात guidance is flexible बिल्कूल है guidance flexible है simple पूछ लेगा which of the following is incorrect यह इन में से कोई भी तीन option डाल देया और चुता डाल देया चुता डाल देया guidance is rigid ठीक है जबकि guidance is flexible guidance flexible होती है क्यों according to individualized need आपको अलगला guidance देती हो guidance कभी भी एक पट्टी को ग्रूप के लिए same नहीं रहती individualized होती है इसलिए guidance क्या है flexible है simple बात है ठीक है guidance is an interrelated activity effective guidance needs complete information about the individual because it is difficult to see any problem in isolating with correlating it with total program एक for example देखो guidance आपको पता interrelated activity है ठीक है क्योंकि आपको यह नहीं है कि उसको आप कर रहे हो बच्चों को तो उसको सिर्फ और सिर्फ उसके बिश्यव स्कूर्स पर गाइड कर दिया उसको आपको सारे इंटर रिलेट करके ही इन सब चीजों को इंटर रिलेट करके ही आपको उसको गाइड करना है यह नहीं सिर्फ उसकी जो प्रॉब्लम की बिश्यव सको गाइड कर दिया उसकी सारे एक्टर से देखके आपको गाइड करना उसको समझ गए तो यह लिखाव है गाइड इंटर रिलेटेड एक्टूटी ठीक है गाइडेंस एमफसाइज एमफसाइज ओन दो कोड़ एथिक्स अपके मन में दूसरे के लिए जिसको आप गाइड कर रहे है उसके लिए रिस्प रिस्पेक्ट होने चाहिए आपको ठीक है यह नहीं अब बच्चा कुछ आपको समान कुछ उसकी वैल्यूज अलग है और आप वह आपसे कुछ पूछने और आप आपने गाता चालू कर रखिया कि ऐसे नहीं करना ऐसी तूने गल्द कर दिया ठीक है उसको उसके पॉल्स है यह आप बैसिक बैसिकन इसारे कर लेना इनमें से कोई भी कोश्चिन बना देकर बना चाहिए और गाइट इनमें से कोई भी कोश्चन बना की पूछ लेगा आपकी और आपकी प्री mastery हो जाएगे इसके बाद guidance का फिर कोई भी सवर उठागे देख लिए अगर ना आए तो ऐसा होने पाएगा guidance is a continuous process and it deals with all aspects of life hence guidance is needed in various aspects of life generally schools offer the following types of guidance services कितने टाप गाइडन्स होती है educational guidance vocational career type of guidance और personal social ये तीन तो होती है प्लस दो और होती है वो आगे देखने simple question कुछ लेगा which of the following other type of guidance ठीक है option देगा एक कोई अलगा option देगा वो कलत हो जाएगा वो गलत मार देना बाकी सारे तो educational होती है vocational vocational means related to your career आपको career options इसके related ठीक है और तीसरा परस्नल शॉप्षन ठीक है एक बड़ थोड़ पानी पीड़ों स्टाट करते हैं देखो इमोशनल guidance ठीक है बाई देखो इमोशनल गाइड़ेंस ठीक है इमोशनल गाइड़ेंस ठीक है इमोशनल गाइड़ेंस अभी तद पढ़ते आ रहे हैं education means in terms of education उसको education में क्या क्या problem आ रहे हैं related to its course उसके curriculum के regarding study के regarding कोई भी दिख्कत आ रहे है guide करना as a guide as a teacher आपको काम है चीक है simple है क्या के दिख्कत देखो it is a process of helping the individual to place him or herself continually in the most favorable setting or environment for his or her education की education में वो कैसे अपने आपको place कर पाया कैसे अपने आपको adjust कर पाएगा अगर उसको दिख्कत आ रहे हैं दोसको भाई help करो it is concerned with helping the individual to plan wisely his or her educational programs and to put himself or herself in a position to carry forward successfully even simply जबही लिखी वह है कि रहा सो कोई दिख्कत आ रही है तो उसको ऐसी placement दो ऐसे उसको adjust कर आवे environment में ताकि उसको वो दिख्कत ने जो आ रही है वो ना हो ठीक है it is primarily concerned with the problems problem हमने डिसकस कर लेकिस से related to course curriculum or study कोई भी इसमें दिख्कत है और वो कैसे आ सकते देखो students can be given training developed study skills क्या क्या उसको जैसे skills में जो जो दिख्कते आएंगी जो जो उसको study में दिख्कत courses में करिक्लों में दिख्कत आएंगे उसको कैसे ठीक कर सकते हैं by providing the following skills इनको इसे उनको यह skills सिखा दो था कि at least यह दिख्कते दोनाएं ठीक है locating and collecting academic information data from various sources कि भाई आपके पास source देखो अब आप के भी स्कितियाज कर रहे हो आपके हम सो तो जयसे हम आपको भी पढ़ा रहे हैं तो इस सो से आपको define कर दिवर ना सोST कि लेज़ाइज lorsqu अंधिआप से ठीक है तो मेरे पड़ सोर्ष यह में पड़ाइज्थ है जाए फाइल में वेच्टव करना तो यह भी मेरे पास है ठीक है linking using data information in the course of study पिसली information को link करके आगे वाल information form कर formation करना यह उनको आना चाहिए note taking उनको आना चाहिए note taking भी आना चाहिए और note making note लेना और note ना दोनों आना चाहिए retrieving required data जो भी उनको requirement data को उसको निकालना चाहिए वो बुक से चाहिए वो किसी भी source हो जाए Google से हो उनको आना चाहिए summarizing किसी भी topic को छोटे तरीके summarize कर देना उसको sunshape में बता देना वो भी उनको आना चाहिए techniques for memorizing memorizing techniques भी उनको आनी चाहिए अगर कोई hard topic अगर उनको समझे नहीं आ रहा तो simple सी बात अगर number लाने तो उनको रटना पड़े गई उनको रटना पड़े गई तो memorizing techniques भी उनको सिखा ही जा सकती है ठीक है अब यह नहीं कि हर चीज़ रटा माग रही यह नहीं करना further school guidance program can help students develop critical thinking decision making and problem solving skills तो यह तो आपको पता ही है यह चीज़ तो important है उनके लिए कौन से critical thinking ताकि वो सिर्फ और सिर्फ अपनी क्या बलते करी कुलम या फिर अपने पाठ्य करम में क्या बलते हैं वहां तक सी मत मिना रहे वह अपनी life में कोई उसके सामने problem आया उसको उसके बारे में नंक से सोच पाए ठीक है decision making decision नंक से बना पाए problem solving skills उसकी problem solving skills अच्छी हो जीए at secondary stage of schooling student needs guidance for planning future higher education ठीक है secondary stage जब आ जाएगा वो 10th हो जाएगा तब उसको पता ना पता होना चाहिए उसको आप guidance आपको guidance देनी चाहिए कि जब वो 11th में होगा आपको जब वो 12th से निकल रहा हो वो जब चाहर अपने के बारे में depressed रहता है Стress रहता है कि क्या मैं आगे क्या करूँ अं ये अपको इपता है अपने में कभी ऐसी feel किया एकने aboutuch noun मैं आगे क्या करूं। क्या करूं। समत्र है। Guidance Requirement होती है। College के बाद भी guidance Requirement होती है। College के अंदर भी guidance requirement होती है। ठीक है ? तो Vocational or Career Guidance कुछ भी नहीं है। उसको assist करना Хी किसको बच्चे को assist करना ह। उसको Career option चूज करने में। चूजती तो खुद करना है बस आपको बताने में उसको दिखाने में कि यह यह तरह में से केरियर औप्शन से डिशीजन दे रहा है ठीक है अधरर प्रकाषणी गयाडुस टो चूओज अप्रोच सिंपल से बिशन सिंपलligen क्यों स्कूल चाहि जु नहीं का पताहिए है अब आजो personal social guidance जैसे की नाम से पता लग रहा है personal social guidance की उसको society में कैसी adjust करना कोई माल अड़िस्ट बंदा है उसको सिखाना कि भाई society ही सब कुछ है society की भीना कुछ नहीं है अगर तो जी रहा है किसी वहम में कि society की भीना तो बहुत कुछ कर लेगा तो यह गरत बात है समय तो यह बात है उसको सिखाना उसको अड़िस्ट करना सिखाना कि society में कैसी अड़िस्ट रहना है मिल जूल कि कैसे रहना है तो यह आपको सिखाना होता है कि इसमें personal social guidance this includes social emotional and leisure time leisure time guidance कोई से जब time guidance provide कर दो भाई चलो free period है और अचाप guidance teacher आपका किसी भी class में आपको period लग गया उनको बता देना भाई simple जो भी सवाल पूछे उनको basic basic guidance दे नहीं ठीक है लेजर में खाली टाइम में it concerns with the problems of health कोई health problem हो emotional problem हो emotional adjustment को problem हो social adjustment की problem हो purpose of personal guidance is to help the individual to help himself or herself in regard to his or her physical emotional social moral और spiritual development तो personal guidance की चीज में social emotional physical और moral spiritual development में उसकी help करना उसको guide करना simple यह चीज़ पूछी विए बोली विए आगे बाद समझें clear रहे भी तुमारा topic ठीक है उसके बाद है अदर टाइप्स एक अदर टाइप के recreational guidance ठीक है यह दो आपने सीख ली तीन देखो एक तो emotional guidance सीख ली आपने ठीक है एक कौन सी vocational और career guidance सीख ली तीसरी सीख ली personal and social guidance अब एक recreational guidance एक है community guidance ठीक है तो यह तीन और यह दो पांच recreation guidance can be given to help in choosing recreations which are suited to his or her personality characteristics कि तेरी personality की accordingly तो यह यह चीज़े चूज कर सकता है अपने career में extra एक्स्ट्रा चूज कर सकता है कि अगर तू साथ की साथ MBA कर रहा है तो तो न एक vocational या फिर एक open school से psychology course भी कर ले क्योंकि जिससे कि तेरी mentality develop हो जाएगी समझ रहे हो क्योंकि तरको interest भी उसमें तो तूब वह कर ले तो उसके characteristics के according उसको अलग अलग चीजे बताना यह होते है recreational guidance recreation means कुछ अलग बताना कुछ अलग recreation कुछ नई चीज़ बताना है ना उसकी personality according यह तो simple है कि उसको MBA कर नहीं है उसके according बट भाई तरह मुझे लगता है कि तुना थोड़ा minded person है और तुना psychology में तरह दिमाग सही है तो तुना side side psychological course कर लियो है ना तो यह recreation कुछ नए idea provide करना ठीक है community guidance involves assistant to an individual in planning a program activities which he or she balances with his personality traits and his or her activities कि उसको assist करना एक कोई प्रोग्राम क्या बोलते हैं program of activities के लिए जिसके job balance कर पाए अपने personality traits के साब से ठीक है community guidance कि community के लिए कुछ प्रोग्राम कर रहा है और उसके लिए आप उसके personality के regarding वो जो अपने चीज़े कर रहे हो तो कर रही पाए प्लस extra यह चीज़ भी कर पाए ठीक है तो यह दर ताइब of guidance or committee guidance ठीक है यह जरू कर लेना बाइक guidance is a dash process lifelong process है ना तो यह सारी जीज़े कर लिए रीक्रेशन guidance assist in choosing in choosing क्या recreations which are suited to his or personality characteristics ठीक है simple simple है involves planning of program of activities कौन सी जो की वो balance कर पाए अपने personality traits recording ठीक है तो यह सिंपल चीज़ है ठीक है यह होगा अब आपका कौन सा topic खत्म guidance का यह ना provision of guidance and counseling guidance पर अब आपके mastery हो जोगे हमने सारी चीज़े पढ़ लिए guidance पर ठीक है तो guidance आपकी चीज़ खत्म guidance का कोई भी सवाल करके देखो आपसे हो जाएगा ऐसा ऐसा नहीं हो सकता कि आपसे वो solve ना हो ठीक है counseling करें हम करें करें क्लास में तब तक के लिए आपसे मिलते हैं क्लिक लास में जय हिंद बंदे मातरम राम राम करें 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 तो आपसे मातरम राम